पहाड़ियों को राजनीतिक आरक्षण देने पर विचार कर रही है सरकार, जल्द आएगा फैसला। नई विधानसभा में एससी को सात, एसटी को ग्यारह सीटें मिलने की संभावना। एक महत्वपूर्ण कदम है केंद्र सरकार Jammu और कश्मीर के केंद्र शासित प्रदेश में पहाड़ी लोगों को राजनीतिक आरक्षण देने पर विचार कर रही है, जो पहाड़ी लोगों की लंबे समय से लंबित मांग को पूरा करेगी, जो उनके लिए अन्य राजनीतिक संस्थानों के साथ-साथ विधानसभा में भी आरक्षित होंगी। इससे पहले केवल अनुसूचित जातियों के पास Jammu कश्मीर में राजनीतिक आरक्षण था, जो Jammu क्षेत्र तक ही सीमित था, क्योंकि कश्मीर में उनकी कोई आबादी नहीं थी और आठ प्रतिशत आरक्षण के साथ विधानसभा में उनके लिए सात सीटें आरक्षित थी। हालांकि वर्तमान में केंद्र सरकार ने पहली बार अनुसूचित जनजातियों को राजनीतिक आरक्षण देने का फैसला किया है। अनुमान लगाया जा रहा है कि विधानसभा में एसटी को राजनीतिक आरक्षण लगभग बारह प्रतिशत हो सकता है। विश्वसनीय सूत्रों ने Excelsior को बताया कि सरकार अब पहाड़ियों को राजनीतिक आरक्षण देने पर विचार कर रही है, लेकिन ये देखना बाकी है कि क्या उन्हें अनुसूचित जनजातियों का दर्जा देकर या फिर सीधे पहाड़ी के रूप में राजनीतिक आरक्षण दिया जाता है। इस पर जल्दी एक निर्णय की उम्मीद है। इस आशय के संकेत केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अपने चार दिवसीय Jammu कश्मीर के दौरे के दौरान भी दिए थे, जब शाह ने भगवती नगर में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा था कि पहाड़ी अब विधानसभा में भी बैठेंगे और उनका प्रतिनिधि एक मुख्यमंत्री बन सकता है। पहाड़ी लोगों को सरकारी नौकरियों और व्यावसायिक शिक्षण संस्थानों में चार प्रतिशत आरक्षण प्राप्त है, जो उन्हें Jammu कश्मीर के विशेष दर्जे को निरस्त करने और तत्कालीन राज्य को Jammu कश्मीर और लद्दाख के दो केंद्र शासित प्रदेशों में बदलने के बाद दिया गया था। आरक्षण की औपचारिक घोषणा तीस जनवरी दो हज़ार बीस को की गई थी, जब गिरीश चंद्र मुर्मू केंद्र शासित प्रदेश के उपराज्यपाल थे। Jammu क्षेत्र में राजौरी और Poonch के सीमावर्ती जिलों के अलावा कश्मीर घाटी में उड़ी, करनाह और कुपवाड़ा में पहाड़ियों की आबादी काफी अधिक है। सूत्रों ने कहा कि पहाड़ियों के लिए विधानसभा में दो या तीन सीटों का आरक्षण भी उनके लिए एक बड़ा बढ़ावा होगा। वर्तमान में केवल अनुसूचित जातियों को विधानसभा में आठ प्रतिशत राजनीतिक आरक्षण है, जबकि अनुसूचित जनजातियों और महिलाओं को डीडीसी, बीडीसी और पंचायतों सहित सभी पंचायती राज संस्थानों में आरक्षण है, जिसमें सरपंच व पंच दोनों निर्वाचन क्षेत्र शामिल हैं। ऐसी खबरें आई हैं कि केंद्र सरकार ने अनुसूचित जनजातियों को बारह फीसदी राजनीतिक आरक्षण देने का फैसला किया है, जो करीब ग्यारह सीटों पर आएगा।